हाट पीपलिया विदानसवा सीट पर बीजेपी ने उपचुनाव की तैयारियां शुरू कर दी है पार्टी ने पूर्व विदायक जीतू जिराती को सीट की कमान सौपी है जीतू जिराती ने भी अपना काम शुरू कर दिया है बंसल नियूस से खास बाच्चित में जीतू जिराती ने कहा है कि सभी असंतोष्ट नेताओं को मना लिया गया है इस वक्त खुद जीतू जिराती जी हमारे साथ मौजूद है जिने हाट पीपलिया उप चुनाओं के लिए भारती जन्ता पार्टी ने अपना प्रबारी बनाया बहिया कितनी बड़ी चुनाओं कि महत्वपून सीट चोविश सीटों में से एहम सीट बनती जा रही है कहीं न कहीं देखिए अमिताब जी क्या है कि प्रतिक चुनाओं चुनोती ही होता है चाहे किसी भी तरह का चुना हो, चाहे छोटा चुना हो, चाहे बड़ा चुना हो और उसक चुनोती की रूप मेस्ट स्विकार करना को चाहिए जिस तरह से हाट पिपले अविधान सभा की ये सीथ है, जो उसका समीकरण है कि इन हालात और परिस्तितियों में यहाँ पर चुना हो रहे हैं ये जग जाई है किसी से चुपा हुआ नहीं है इसलिए यहाँ के सारे समिकरणों को देखते हुए मैं पिछले 6-7 दिन से 70 यहाँ के कारीकरतां कि संपरक में हूँ यहां के हमारी जितने नेता हैं उनके संपर्ट में हूँ आममत्दाता तक भी मैंने कोचने का परायास किया और अभे एक लंबा समय हमारे पास काम करने के लिए हम पहुच करके यह देखने का प्रयास कर रहे हैं कि क्या मुड़ है मतदाता हूं का तो कुल मिलाकर की ये देखने को मिल रहा है कि जहां पर जा रहे हैं वहाँ पर शिवरासिंग चोहांजी की जेजे कार हो रही है, सरकार की जेजे कार हो रही है, जिस तरह से पंदरा महीने की कांगरेस की सरकार ने अहंकार में आकर के इन जन प्रतिनी ध्यों का अपमान किया है, तो कुल मिलाकर की एक लिज़न निकल के आ रहा है कि हम पर्चंड बहुमत से विदानसबा यहां पर नहीं पूरे 22 की 24 विदानसबा जिते हैंगे महिरा बाहर की चुनोती से ज़्यादा अंदर की चुनोती है उससे कैसे निप्टेंगा मुझे ये लगता है कि आप भी यहीं पे हैं और में भी यहीं पे हूँ पूरी भारती जंता पार्टी एक जूट अभी चुनाओं की तारीक तहीं नहीं हुई है उसके बाद भी एक भी बात इसनी आप पूरे इस विदानसबा क्षेतर में गुम रहे हैं और इसनी यहां पर पूरे की पूरी चोवी सी विदानसबा में इस तरह की कोई बात नहीं हो रही है कुछ न कुछ प्रयास किनी लोगों के दोरा किया जा रहा है कई सारे लोग जो हमारे अपोजिशन के लोग हैं वो इस तरह की बात सुलगाने का प्रयास करते हैं वो कहीं न कहीं हाथ में दि चुनाव लड़ने जारी है। बारती जनता पार्टी ने आपके वरक्ष पर पत्थर नहीं मारा है। जो उप चुनाव के प्रबारी है। उनका साब तोर पर कहना है कि चुनोतियां कुछ भी नहीं है अंदर की चुनोती हो या बाहर की हो उससे जरूर निप्टा जाएगा। और बीजेपी का प्रत्यक कार्य करता इस चुनाव में अपनी पूरी ताकत के साथ उतरेगा।